आज आपके सामने जो वीडियो लेकर के आए हैं, ये आपको हम क्लास ट्वेल्थ का जो एग्जाम आने वाला है उसमें हम तीन चीजें मोललता, मोलरता और मोल अंश द्रव्यमान प्रतिशत पर टिप्पणी लिखने को आएगी तब भी अब काम आएगा, numerical आएंगे तब भी काम आएगा, यानी आपको ये काम आएगा। छोटे क्वेश्चन से लेकर बड़े क्वेश्चन तक। एक शॉर्ट वीडियो, छोटा सा वीडियो होगा, लेकिन आपको हम कंप्लीट बता देंगे। यहाँ numerical भी बता देंगे, चिंता मत करिएगा, आपको numerical भी यहाँ समझाएंगे, क्योंकि यहाँ पर लिखे हैं परिभाषा, सूत्र और आंकिक प्रश्न। परिभाषा आपके सामने हम यहाँ पर नोट किए हुए हैं जो कि आप समझ सकते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं मोलर, मोललता। मोललता और मोलरता में फर्क कितना है, थोड़ा सा हम इसको समझ लेते हैं। मतलब आपको जब एक विलयन तैयार होता है तो विलयन में आप देखते हैं विलायक होता है और विलेय होता है। क्या होता है? विलायक और विलेय, आप समझ सकते हैं ना। विलायक क्या होता है? जिसमें कोई चीज घुल जाता है, और विलेय क्या होता है? जिसमें जो विलायक जो घुलता है, जो घुलता है वो विलेय हो जाता है, और जिसमें घुल घुलाया जाता है वो विलायक हो जाता है। तो विलायक और विलेय दो चीजें होती हैं एक विलयन तैयार करने में, तो हमें वही चीजें समझना है। तो विलेय यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक किलोग्राम विलायक में, आपका किलोग्राम में बात हो, एक किलोग्राम विलायक में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को ही हम विलयन की मोललता बोलते हैं। एक किलोग्राम विलायक में, एक किलोग्राम विलायक में विलेय के मोलों की संख्या को ही उस विलयन की मोललता कहते हैं। मतलब आप समझ गए कि विलेय की मोलों की संख्या बटा विलायक जो है, विलायक उसका भार किलोग्राम में, विलायक उसका भार किलोग्राम में, और किलोग्राम में होगा तो एक हजार से उसमें भाग होगा, मतलब गुणा ऊपर साइड हो जाएगा। इस तरीके से मोलरता समझते हैं। तो जहां पर आपका एक किलोग्राम था वहीं पर हम एक लीटर का काम कर देते हैं। एक लीटर विलयन में घुले विलेय के मोलों की संख्या उस विलयन की मोलरता कहलाती है, उस विलयन की मोलरता। मोलरता भी वही सेम फार्मूला, सेम चीजें, मतलब विलेय की मोलों की संख्या जो होगी टोटल बटा में विलयन जो होता है, विलयन, विलयन का आयतन लीटर में होगा, विलयन का आयतन यहाँ पर लीटर में होगा, और उस लीटर मतलब एक हजार एम एल, तो उसको हम एक हजार से भाग करेंगे तो गुणा हो जाएगा उधर। मोल अंश पर से पहुंचे, मोल अंश को हमें समझना है। मोल अंश क्या होता है? जब हमारा कोई हम अवयव लिए हैं, एक दो अवयव हैं आपके पास, एक अवयव जो भी अवयव निकाल रहे हैं, मतलब जिसका हम निकाल रहे हैं पर्सनल, दो अवयव आपके हैं, दो अवयव में से आपका इस अवयव को निकालना है तो उसी अवयव का मतलब बोला जा रहा है विलयन में उपस्थित अवयव, एक अवयव के मोलों की संख्या तथा उसमें विलेय और विलायक के कुल मोलों की संख्या का अनुपात होता है। मतलब समझ गए आप, ए बी सी दो अवयव लिए हुए हैं, अगर आपका एक अवयव आप मोल अंश निकाल रहे हैं तो ए को आप ए का मोल की संख्या निकालो, बटा में उसका ए, ए और बी दोनों का मोल निकालो, दोनों को आप जोड़ करके कर दोगे तो ये हो जाएगा। जैसे ए का निकालना है तो ए बटा में और ए बी दोनों जुड़ा गया है, इसमें हमें बी का मोल अंश निकालना है विलायक का, तो विलायक वाला ऊपर हो गया, बाकी ए बी विलेय और विलायक नीचे दोनों रहेंगे, और जिसका विलेय निकालना हो तो ऊपर, विलायक का निकालना हो तो ऊपर, दोनों को नीचे सेम वही तरीके से बनाया गया, अनुपात मतलब बटा हो गया इसमें। और द्रव्यमान प्रतिशत किसको बोलते हैं? द्रव्यमान विलयन में किसी एक अवयव का, फिर से वही जैसे हमने उसमें पढ़ा था सेम वैसे ही इसी के तरीके से ये भी है।
विलयन में बोला जा रहा है कि किसी एक अवयव का द्रव्यमान प्रतिशत जो होता है वो विलयन के 100 ग्राम में से उसका अवयव का द्रव्यमान होता है। कितने में से? 100 ग्राम में से होता है। तो 100 ग्राम में से आप समझ सकते हैं, आपके सामने यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ तक आपका काम हो गया है। सॉरी, यहाँ पर हम 100 ग्राम बोले थे, 100 ग्राम लिखे नहीं, ये हो गया, ठीक है, ये हो गया। मतलब हमारा जैसे जिसका ए का निकालना है तो ए को ऊपर करिए, बी को निकालना है बी को ऊपर करिए, दोनों को जोड़ के नीचे, और 100 ग्राम में निकालना हो तो 100 से गुणा हम वहां पर कर दिए। तो ये हमारा रहा फार्मूला। अब इस पर जब भी सवालें जो आएंगी, इस पर जो सवालें आती हैं, आपको पता है कि सवालें कुछ किस किस तरीके से आ सकती हैं, तो हम सवालों को लेके चलते हैं और लगाते हैं आपके लिए कुछ सवालें, देखते हैं कि आप इसमें से कितनी कितनी सवालें लगा पाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम कुछ सवाल पर पहुंचते हैं और उसके बाद आपके लिए देखिए हम क्या कर निकालना है, एक चीज, एक सवाल है, इसमें मोलरता निकालना है। क्या निकालना है? मोलरता। विलयन में एक क्या है, विलयन है, और विलयन में क्या है कि आपका 40 ग्राम, कितना, 40 ग्राम आपका क्या है, NaOH है, NaOH है, ठीक है, 40 ग्राम NaOH है और 500 मिली जल में, कितने में, 500 मिली जल में, 500 मिली जल में घोला गया है, जल में, ठीक है, जल में घोला गया है। इसकी मोलरता निकालना है। क्या निकालना है? इसकी मोलरता निकालना है हमें, मोलरता, ये सवाल है आपका, इसका मोलरता। एक विलयन तैयार किया गया है, उस विलयन में 40 ग्राम का NaOH है और NaOH जो है 500 मिली जल में घोला गया है, तो उसमें हमें मोलरता निकालना है। क्या निकालना है? मोलरता। अब बताइए क्या दिक्कत है? कुछ नहीं, आपको क्या करना है, इजी तरीका से बता रहा हूँ। सबसे पहले काम क्या करिए, आप एक एक की मोल अंश निकाल लीजिए, एक एक का निकाल लीजिए, अलग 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 निकाल लीजिए। 40 ग्राम है ये, कितना ग्राम है? 40 ग्राम है, ठीक है। और इसको देखिए ये 40 ग्राम है, तो हमें क्या करना है, पहले देखिए 40 ग्राम है क्या, तो 40 ग्राम हमारा NaOH है, तो हम क्या करेंगे, NaOH को निकालने के लिए सबसे पहले NaOH का, NaOH का हम अणुभार निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे? अणुभार। अणुभार मतलब NaOH असल में कितना, उसका अणु जो होते हैं उसका भार कितना होता है, तो हम NaOH का अणुभार निकाल लेंगे। और 40 ग्राम तो दिया ही है उसका, NaOH का भार जो दिया गया है वो कितना दिया गया है, 40। अब हम NaOH का अणुभार भी निकाल लें, वो अणुभार कितना होता है, मतलब इसके में जो अणु होते हैं ना उन सब का भार कितना होता है उसको हम निकालेंगे। उसको कैसे निकाला जाता है, Na, Na का आपका कितना होता है, Na का आपका अणुभार मतलब आपका द्रव्यमान निकाल लेंगे उसको, द्रव्यमान संख्या। Na का आपका बाईस दूना तेईस, तेईस हो गया, plus O का आपका कितना होता है, आठ, आठ ऑक्सीजन का आठ होता है, आठ दूना सोलह हो गया, plus ऑक्सीजन हाइड्रोजन का एक होता है। ये अगर हम टोटल जोड़ देते हैं तो देखिए बीस दस तीस, तीस उनतीस इकतीस, कितना हो गया, तीस से चालीस हो गया, कितना हो गया, चालीस। देखिए बीस दस तीस, तीस दस चालीस, चालीस ओके, देखिए ये बीस और ये दस तीस, छः तीन नौ एक दस तीस दस चालीस, कितना हो गया? चालीस हो गया। कितना हो गया? चालीस। ये चालीस क्या हमारे क्या अणुभार। अब इसका हम मोलों की संख्या निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे? मोल की संख्या। मोलों की संख्या, मोलों की संख्या कैसे निकाला जाता है आपको पता है कि हमारा जितना उसका अणुभार हो उसको आप लिख दीजिए। हमारा इसका अणुभार कितना है? चालीस, और कितना होता है इसका हमारा वो, उसको हम देखेंगे। हमारा टोटल कितना है? हमारा टोटल हमारा चालीस है, ये भी चालीस है, अणुभार भी चालीस, सब कुछ चालीस ही है। तो हम उसको यहाँ पर रख रहे हैं बस, और कुछ भी नहीं करना है, ऐसा कोई भी इसमें आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसलिए आप चिंता मुक्त रहिए। अणुभार हमारा चालीस हो गया। तो इस तरीके से हम इसको रख करके अब हम काटते हैं। इसको काट लेंगे तो हमारा आ जाएगा एक, कितना आ जाएगा? एक, ठीक है, ओके, बात को समझ गए। अब हमें क्या करना है, इसको हमें, हमने तो निकाल लिया, ये क्या था हमारा विलेय था। अब हम विलायक का निकाल लेते हैं। विलायक हमारा कौन सा है? विलायक हमारा 500 मिली जल में है, तो हमारा मतलब विलयन है हमारा, तो विलयन हमारा 500 मिली जल है। तो हम क्या करते हैं, इसका हम मोल अंश निकाल लेते हैं, इसका भी मोल अंश निकाल लेते हैं। विलयन का आयतन, विलयन का आयतन, विलयन का आयतन हम देख लेते हैं, मतलब इसका भार हम देख लेते हैं। तो विलयन का आयतन हमारा कितना है, टोटल अगर देख रहे हैं हमारा 500 मिली है, और कितने में होना चाहिए? 1000 में। इसको काट लेते हैं, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, और पाँच दूना दस, दस को इसको काटते हैं जीरो दशमलव दस पच्चीस पचास, इतना हो गया, ठीक है। अब हमारा मोलरता निकालेंगे, क्या निकालेंगे? डायरेक्ट मोलरता, मोलरता निकालेंगे। मोलरता में क्या होता है, विलेय की मूलों की संख्या, विलेय की मूलों की संख्या हमारी एक हो गई, और विलयन का आयतन कितना है, विलयन का आयतन इतना आ गया, और इसका हम भाग करेंगे, इसका जब भाग करें दशमलव इसमें से हटाएंगे तो ये हमारा दस बनेगा और पाँच आ जाएगा, तो पाँच दूना दस, दो आ गया, दो मोल आ गया, ये हमारा आंसर आ गया। इस तरीके से हम मोलरता निकाल सकते हैं, एकदम इजी तरीके से, मतलब आपको दिक्कत नहीं होगी, यहाँ पर दिक्कत आपको होने वाला नहीं है, बस आपको लगाने की जरूरत है। अगर आप लगा लेते हैं तो अच्छी बात है, नहीं लगा पाते तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो आपको क्या काम करना है, सबसे पहले दिमाग बैठाइए कितना भार इसका है, चालीस, और इसका असलियत में भार कितना होता है वो भी चालीस निकला। यहाँ पर देखिए, तो सबसे पहले ऊपर भार नीचे अणुभार, ऊपर भार नीचे अणुभार, ये तो विलेय का निकाल लिए। इसी तरीके से विलायक का भी निकालिए, ऊपर भार और नीचे उसका कुल भार जो होता है जिसमें निकाला जाता है किलोग्राम में, लीटर में, तो इस तरीके सवाल निकाल लेंगे। बताइए मोलरता आ जाएगी ना, अब आप निकाल लेंगे मोलरता। तो हम इसी तरीके से अगर हम मोललता भी निकालते तो मोललता भी इसी तरीके से हमारी निकल जाती। चलिए मोललता भी निकाल के दिखाते हैं। देखिए सवाल कैसी है, सवाल कुछ इस तरीके से है। यहाँ पर अगली सवाल आपके सामने है, यहाँ पर एक सवाल ये हो गई, दूसरी सवाल है आपका कि मोललता की गणना करना है, जबकि विलायक जो है ना, विलायक हमारा कितना है चार सौ चालीस है और बीस ग्राम एन ए ओ एच है। क्या है, बीस ग्राम जो है एन ए ओ एच है, बीस ग्राम एन ए ओ एच है, ठीक है।
20 ग्राम NaOH है। और जो विलायक है हमारा, विलायक हमारा कितना है, 440 ग्राम है। कितना है, 440 ग्राम है, ठीक है। ये हमारा विलायक है। अब विलायक क्या है ये पता होता नहीं है। तो ये सवाल हमारी अगली सवाल है। इस सवाल में भी अगर हम देखते हैं, रखना चाहें, पहले अणुभार, अणुभार निकालेंगे। अणुभार को हम क्या करें, अणुभार हमारा NaOH है, अणुभार निकाल लिए, कितना भार है, 20 है, 20 को हम काटेंगे 40 से, तो हमारा काटने बाद आ जाएगा कितना, एक बटा दो आ जाएगा। अगर हम इसको काटते भी हैं तो एक बटा दो, चाहे तो हम जीरो दशमलव पाँच भी लिख सकते हैं। इन सब में से कोई भी यूज कर लें, चाहे इसको यूज करो, चाहे इसको यूज करो, इसको यूज करो, आप बाद में इसको रखना है। फिर अगला हम निकालेंगे इसका, मतलब इसका भार कितना होता है, इसका भार हमारा 440 ग्राम है, और 440 ग्राम कितना है, 1000 ग्राम में से, 1000 ग्राम में से अगर इसको हम डिवाइजेशन करते हैं तो क्योंकि ये 1000 किलोग्राम होता है, तो इसको हम जीरो जीरो कैंसिल कर देंगे, ये 100 बच रहा है, 100 से अगर डिवाइड करेंगे तो जीरो दशमलव चौवालीस आ जाएगा, जीरो दशमलव चौवालीस आ जाएगा ये, क्योंकि 100 से भाग करेंगे ये आ जाएगा। अब हमारा लास्ट फेज क्या होता है, लास्ट यही होता है कि इन दोनों को हम बटा में करेंगे। पहले होता है मोललता में क्या होता है, पहले विलेय की मौलिक संख्या हमारा जीरो दशमलव पाँच है बटा, देखिए यहीं लगा देते हैं, जीरो दशमलव पाँच बटा जीरो दशमलव चार चार, इसका दशमलव दो अंक पे है, इस पर एक अंक पे है, तो हम क्या करते हैं ऊपर बढ़ा देते हैं एक जीरो, क्योंकि इसमें दो अंक पे लगाना है, एक अंक पे इसमें काम करेगा, तो दो जीरो बढ़ाएंगे, नीचे एक जीरो बढ़ाएंगे, जीरो से कैंसिल और ऊपर बढ़ा है हमारा एक जीरो, मतलब ये पचास बन गया, चौवालीस बन गया। अब इसको हम काटते हैं तो काटने के बाद आप समझ रहे हैं कितना आएगा, यानी कि हम इसको जैसे कि हम चौवालीस इक्के चौवालीस काटेंगे, दशमलव लगा, बचा कितना, छः बचा, साठ बनेगा, फिर चौवालीस इक्कम चौवालीस फिर से जाएगा, ठीक है, साठ बना था, चौवालीस इक्कम चौवालीस, चौवालीस छः पचास दस सोलह बचा, एक सौ साठ बनेगा, तो चार चौके सोलह, कम से कम चार बार तीन बार जाएगा, कितने बार, लगभग तीन बार, इतना आंसर आ जाएगा इसमें, इतने का आंसर इतना आ जाएगा। ये रिवाज मोललता, ये मोलरता और ये मोललता बचता है। मोल अंश की सवाल अगर हम लगाते हैं तो मोल अंश की भी सवाल लगा सकते हैं आपके लिए, अगर कोई मोल अंश की सवाल हो तो उसको भी लगा सकते हैं, लेकिन मोल अंश की सवाल जो है थोड़ा सा आती कम है, इसलिए द्रव्यमान प्रतिशत को लगा दे क्या। ये दो सवालें तो आपको बहुत मिलेंगी, आपको बहुत मिलने वाली हैं और यही दो सवालें पूछी जाती हैं। और इसमें इसके लिए आपको एक फार्मूला और भी याद कर लेना, जो भी आपका जो उन अवनमन स्थिरांक उन्नयन स्थिरांक जो वाला ये वाली सवालें होती है इसको भी लगाना, ये भी आपको याद कर लेना है, ठीक है।
मोल अंश की गणना वाला लिखते हैं। देखिए सवाल में क्या है, सबसे पहला काम आपको इसमें सवाल में बोला जा रहा है कि जो भार है, भार अनुसार अगर देखते हैं पच्चीस प्रतिशत, कितना? पच्चीस प्रतिशत आपका ग्लिसरॉल है। क्या है? ग्लिसरॉल है। ग्लिसरॉल को हम क्या बोलते हैं? C three H eight O three, ये है, ठीक है, इतना ग्लिसरॉल हो गया। और विलयन में ग्लिसरॉल के मोल की संख्या निकालनी है, विलयन में ग्लिसरॉल के मोल की संख्या निकालना है। लेकिन इसमें क्या है कि एक और होना चाहिए, दो पता होना चाहिए, एक ही है। तो इसमें हमें मोल संख्या निकालना, हमें एन को बचाना पड़ेगा, अगले को एन मानना पड़ेगा, क्योंकि वो मान पता नहीं। तो दोनों जब पता हो तब तो अब आप निकाल सकते हैं आराम से। इसमें आपको सवाल बड़ा पड़ जाएगा क्योंकि इसमें दूसरा वाला हमारा वैल्यू नहीं दिया गया है, और जब तक दूसरा वाला वैल्यू नहीं दिया जाएगा तब तक आपको निकालने में प्रॉब्लम होगी, ठीक है, इसलिए दूसरे वाले को जानना जरूरी है। तो बाकी अगर हम समझते हैं तो ग्लूकोज आपका इसका भार हम निकाल लेंगे, तो अभी रहते रहने देते हैं इसको, सवाल ये आता भी कम है, लेकिन परिभाषा टिप्पणी के रूप में जानते रहिएगा। टाइम भी ज़्यादा हो जा रहा है, वीडियो बड़ा हो जाता है, कोई देखने वाला रहता नहीं, इसलिए हम वीडियो को बड़ा नहीं बनाना चाहते हैं। इसमें कि अगली सवाल हम लगाने वाले हैं आपके लिए, जो अगली सवाल आपकी आती है, एक आपका <clears throat> आता है इसमें जो अवनमन स्थिरांक और उन्नयन स्थिरांक ये आता है। मोल प्रभाज वाली सवाल अगर पूछा जाएगा तो मोल प्रभाज मतलब इसी तरीके से लगाना है। मोल प्रभाज वाली सवाल में जो दोनों अणु हो जिसका निकालना हो उसको ऊपर और दोनों को आपको नीचे करना है। मोल प्रभाज भी ऐसे निकालना है, ध्यान दीजिएगा। तो आपको ये सवालें लगा के देखना है, मोलरता और मोललता वाली सवाल क्लियर हमने यहाँ पर परिभाषा, सूत्र और numerical को बता दिया। जो numerical नहीं आते उसी को हमने छोड़ा है, बाकी अगर आएगा तो वो भी लगा लेंगे, क्योंकि सूत्र पता है तो आप लगा सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, और तब तक हमारे चैनल पर आप स्टे रहिएगा। एक अच्छे से यहाँ पर हम वीडियो आपको देंगे जैसे भी रहेगा। तो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कर देना, और ना अच्छा लगा तो डिसलाइक कर देना, और मेरे सेकंड चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। सेकंड चैनल पर हम मोबाइल कंप्यूटर टेक्नोलॉजी वीडियो डालते हैं, साथ साथ यूट्यूब टिप्स और ट्रिक्स भी देते हैं। जरूर एक बार सपोर्ट करिए और विजिट करिए हमारे चैनल पर, मास्टर जी मोबाइल टेक चैनल का भी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डिस्क्रिप्शन आप लोग चेक नहीं कर पाते हैं, नीचे आपके लिए आपको मोर ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करिए, पूरा डिस्क्रिप्शन खुल जाता है, बहुत सारी प्लेलिस्ट है, चेक कर लीजिए, इन डिस्क्रिप्शन की वीडियो भी देख लीजिए। ओके।